हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है कि आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। आइए दोस्तों, आइए हमारे 17 अगस्त 2024 के haryana current affair को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आप सभी को राधे राधे। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग जेबीटी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सबको पता है कि एग्ज़ाम डेट अनाउंस हो चुकी है, आपके पास में लिमिटेड टाइम है, अभी भी समय है। Star IQ application पे जाइएगा और वहाँ पे शिक्षक बैच है, आप लोग उस बैच को ले सकते हैं। मेरे से ईवीएस और haryana gk आप आराम से आसानी से पढ़ सकते हैं और लेटेस्ट current affair के पीडीएफ फाइल और सभी पीवाईक्यू क्वेश्चन हरियाणा के अंदर जो टीजीटी पेपर हुए हैं, आपके जितने भी टीजीटी पेपर हुए हैं उनके सबके पीवाईक्यू विद एक्सप्लेनेशन उनका भी पीडीएफ आपको मिल जाएगा इसी शिक्षक बैच के अंदर। सो, प्यारे दोस्तों, लास्ट जो हमारा सेशन हुआ था उसके बिहाफ पे अगला जो हमारा एक टॉपिक था कि अभी हरियाणा में कौन से नंबर का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। स्वतंत्रता दिवस के जो उपलक्ष्य पे दुग्ध उत्पादकों को जो है ना कुछ सौगात दी गई है कि पैंतीस हजार दूध उत्पादकों को पंद्रह पॉइंट पाँच नौ करोड़ की सब्सिडी जारी की गई है और प्रधानमंत्री बीमा योजना के तहत दूध सप्लाई करने वालों को बीमा कवर भी हरियाणा सरकार देने वाली है। एक पेड़ मां के नाम इस मुहिम के तहत अब तक हरियाणा में कितने पौधे लगाए जा चुके हैं? तो इस मुहिम के तहत अब तक हरियाणा में टोटल एक करोड़ साठ लाख पौधे लगाए जा चुके हैं। एक ही दिन के अंदर कल एक ही दिन में इक्यावन लाख पौधे लगाए जा चुके हैं हरियाणा के अंदर। और एक पेड़ मां के नाम के तहत इस बार हरियाणा के अंदर वन जो वन महोत्सव सेलिब्रेट किया गया था ना, तो वहाँ पे यही घोषणा की गई थी कि लगभग इतने पौधे हरियाणा में लगाए जाएंगे। तो ये एक टॉप व्यू है इनका। खैर, इतने सारे पौधे लगा तो रहे हैं, पौधे लगाना बड़ी बात नहीं लगती मुझे, मुझे ऐसा लगता है कि पौधे को संभालना बहुत बड़ी बात होती है। एक बार ये फ़ोटो खिंचवाने के चक्कर में पौधे लगा तो बहुत देते हैं। जैसे जहाँ तक मैं current affair पढ़ा रहा हूँ तो मुझे याद आ रहा है दो हज़ार बीस इक्कीस से कि एक साल में कोई तीन करोड़ की घोषणा, कभी दो करोड़ की घोषणा, कभी ढाई करोड़ की घोषणा। फिर भी जब फॉरेस्ट रिपोर्ट आती है तो उसमें सबसे कम फॉरेस्ट परसेंटेज हरियाणा राज्य का ही दिखाते हैं। हर बार सबसे कम पेड़ पूरे भारत में हरियाणा राज्य के अंदर ही दिखाते हैं। तो जब ये तीन तीन चार चार करोड़ हर साल लग रहे हैं, कभी तीन करोड़ कभी ढाई करोड़, तो इस हिसाब से तो पेड़ पौधे बहुत हो जाने चाहिए थे। पर असल ग्राउंड रिपोर्ट ये है कि पौधे लगा देते हैं, फ़ोटो खिंचवा लेते हैं, डेटा ऐड हो जाता है, लेकिन उसकी देखभाल नहीं करते हैं। मेरा भी आपको ये कहना है कि आप पौधे लगाइए ज़रूर, लगाने के बाद में नियमित रूप से उसमें पानी भी दे के आइएगा। खुराक देना बहुत ज़रूरी है भाई, आपको रोटी ना दे तो आप कब तक जी पाओगे। तो इससे अच्छा अगर अगर यही पाप करना है कि लगा के ही छोड़ दिए और भूलना है तो वो पुण्य नहीं, वो पाप है, वो भूखा प्यासा रह के मर जाएगा बेचारा पौधा। ठीक है, तो ध्यान रखें इस बारे में भी आप। हरियाणा विधानसभा चुनाव है, इनकी घोषणा हो चुकी है साल 2024 की और ये कब तय होने हुए हैं? एक अक्टूबर को हरियाणा में विधानसभा चुनाव होंगे साल 2024 के।
बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये और बहुत इंपॉर्टेंट हरियाणा के अंदर प्लान है वो एक्टिव हो चुके हैं फ़िलहाल के लिए। देखो 11 दिन तक नामांकन की प्रक्रिया चलेगी। गजट नोटिफिकेशन आएगा 5 सितंबर को। नामांकन की शुरुआत होगी 5 सितंबर टीचर्स डे वाले दिन ही। नामांकन की आखिरी तारीख होगी 12 सितंबर को। नामांकन पत्रों की पड़ताल होगी 13 सितंबर और नाम वापस लेने की आखिरी तारीख होगी 13 सितंबर को। ये तो नामांकन प्रक्रिया रही। अब देखो अनाउंस होने की अगर मैं बात करता हूं तो चुनाव पिछले मतलब विधानसभा चुनाव के से इस बार पहले हो रहे हैं। जैसे 2019 के या 2009 की बात करते हैं तो 12 सितंबर को जो है ना चुनाव अनाउंस हुए थे। 2014 में भी 12 सितंबर को हुए थे, 19 में 21 सितंबर को हुए थे। और इनके जो ओवरऑल रिजल्ट वगैरह जो अक्टूबर के अंदर आ, आते हैं लगभग काउंटिंग वगैरह, जैसे लास्ट बिल्कुल लास्ट वाले 24 अक्टूबर को काउंटिंग हुई थी। इस बार बाकी से टाइम से पहला पहले हो रहा है। इस बार मतलब कब हो रहे हैं, एक अक्टूबर को तो चुनाव हो ही रहे हैं और चार अक्टूबर को रिजल्ट ही आ जाएगा, दशहरे से पहले ही रिजल्ट आ जाएगा इस बार। हरियाणा से देश में पहली बार जो है ना कुछ पहल स्टार्ट की जा रही है, जैसे कि गुरुग्राम, फरीदाबाद और सोनीपत जैसे शहरों की जो है ना मल्टी स्टोरेज हाउसिंग सोसाइटी में ही पोलिंग बूथ बनाए जाएंगे। स्लम एरिया के वोटरों के लिए भी इलेक्शन कमीशन उनके आसपास के एरिया में ही वोटिंग सेंटर बनाए बनाएंगे। पिचासी साल से जो ऊपर है वोटर उनको घर से ही वोट डाल पाएंगे। पोलिंग पार्टी के साथ राजनीतिक दल के एजेंट और इन वोटरों के साथ घर जा सकेंगे और उनकी वीडियोग्राफी भी होएगी। जितने भी बूथ है उसमें पीने के पानी और इसके अलावा मेल फीमेल बाथरूम, लाइन में खड़े वोटरों के लिए शेड की व्यवस्था, ये सब कुछ होएगी। हरियाणा के सभी बीस हज़ार छः सौ उनतीस पोलिंग बूथ पर सीसीटीवी, क्लोज सर्किट टेलीविजन कैमरे लगाए जाएंगे। ड्रग और शराब को रोकने के लिए सख्ती से इन पर कार्रवाई भी की जाएगी। हरियाणा के अंदर विधानसभा चुनाव में टोटल पोलिंग बूथ कितने हैं तो बीस हज़ार छः सौ उनतीस इस बार पोलिंग बूथ होंगे। इनकी अगर बात करते हैं लोकेशन तो वो दस चार सौ पिचानवे अर्बन स्टेट की बात करते हैं, मतलब शहरों की बात करते हैं तो इकहत्तर सौ बत्तीस और गांव में तेरह हज़ार सात सौ सत्तानवे। मॉडल पोलिंग बूथ वो कितने हैं, वो टोटल एक सौ पचास है, डेढ़ सौ है। हरियाणा में चुनाव जो है उनके हिसाब से अगर टोटल वोटर की बात की जाए तो वो टोटल कितने हैं, दो पॉइंट ज़ीरो एक करोड़ है। इनमें से पुरुषों की संख्या एक पॉइंट जीरो छः करोड़ है, महिलाओं की संख्या पचानवे लाख महिला है हरियाणा में और चार पॉइंट पाँच दो लाख फर्स्ट टाइम पहली बार मतलब ये वोट डालने वाले हैं। हालांकि इनमें थोड़ी संख्या जुड़ सकती है, लेकिन अभी तक जब घोषणा हुई है तब तक के लिए डेटा है ये, क्योंकि न्यू वोटर्स तेईस अगस्त तक अपना नया वोट बना सकते हैं। दो लाख पचपन, दो पॉइंट पाँच पाँच लाख से ज़्यादा पिचासी साल से उम्र से ज़्यादा के लोग हैं और लगभग डेढ़ लाख जो है ना वो दिव्यांग वोटर है हरियाणा के अंदर।
हरियाणा विधानसभा में टोटल जो जिले हैं वो 22 जिले हैं, उनमें विधानसभा सीटें 90 हैं। रिजर्व कैटेगरी के लिए टोटल 17 है और जनरल कैटेगरी की टोटल सीटें हरियाणा में कितनी हैं, 73 है। अभी मौजूदा आंकड़ों की अगर मैं बात करता हूं तो 45 का देखो किसी भी राज्य के अंदर सीएम बनने के लिए क्या चाहिए, टोटल सीट जो होती है ना उसका डिवाइड बाय दो और प्लस में वन, यानी कि टोटल सीट होगी नब्बे, नब्बे का दो से भाग किया पैंतालीस जमा एक, यानी कि छियालीस सीट जिसके पास में भी आ जाएगी ना वो पार्टी एक्चुअली अपना मुख्यमंत्री बना लेगी। मोटे तौर पे बात है ये। मौजूदा आंकड़ा हरियाणा का ये कहता है कि भाजपा के पास में इकतालीस सीटें हैं और हलोपा इनके साथ ही मिली हुई है। हरियाणा लोकहित पार्टी एक, निर्दलीय एक है, इनके पास तिरतालीस है। विपक्ष कांग्रेस के पास उनतीस है, जेजेपी के पास दस है, इंडियन नेशनल लोकदल के पास एक है, निर्दलीय चार है, टोटल इनके पास चवालीस है। फिलहाल के लिए सतासी विधायक हैं और एक विधायक की तो अभी थोड़े दिन पहले ही देहांत हो गया था। तीन विधानसभा सीटें खाली है। कांग्रेस के भले ही उनतीस विधायक है, लेकिन इनमें से तोशाम की विधायक किरण चौधरी भाजपा में शामिल हो चुकी है। तो मतलब अभी फिलहाल के लिए गणित है वो बिगड़ा हुआ है और लेकिन अब सुधर जाएगा। चार अक्टूबर को फिलहाल सुधरा हुआ गणित ही रहेगा, ठीक है। सरकारी योजना और कार्यक्रम की घोषणा नहीं हो सकेगी, आचार संहिता लागू हो चुकी है। मंत्री सांसद सरकारी गाड़ी का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। सरकारी योजनाओं के बैनर, पोस्टर, सरकारी वेबसाइट, मुख्यमंत्री, मंत्री, सांसद और अन्य राजनेता के पोस्टर हटा दिए जाएंगे। किसी भी प्रोजेक्ट का शिलान्यास और उद्घाटन अब नहीं हो पाएगा। अब सबसे बड़ा सवाल आप लोगों का भी है कि सर आचार संहिता जब लग जाती है तो जो अब हमारी भर्तियों का क्या होगा, जो आप बोल रहे हो अट्ठाईस सितंबर को जेबीटी का पेपर होगा, तो देखो ऐसा कि पचास हज़ार से ज़्यादा सरकारी पदों पर भर्ती होनी जा रही है, तो इन पर कुछ लेना देना नहीं होता, एग्जाम वगैरह किए जा सकते हैं, ज्वाइनिंग नहीं होती पर एग्जाम में कोई इश्यू नहीं आता इस चीज़ का। इवन नई भर्तियां भी निकाली जा सकती है अगर चाहें तो, लेकिन उसको चुनाव आयोग देखता है, अगर वो मतलब के लिए निकाली गई है, जानबूझ के देरी की गई है तो उस पर रोक लग जाएगी, अदरवाइज वो पहले से ही प्रोसेस में थी तो न्यू पोस्ट भी निकल सकती है। ऐसा मतलब भर्ती से रिलेटेड ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती इसमें। आचार संहिता में ये काम हो सकते हैं, जैसे पहले से मंजूर योजनाओं के काम हो जाएंगे, सीएम मंत्री रूटीन काम ही कर सकेंगे और जो सरकारी योजना शुरू हो चुकी है उनका लाभ मिलता रहेगा। सरकारी दफ्तर से जनता से जुड़े सामान्य काम पहले जैसे ही चलते रहेंगे। सरकार कोई तबादला नहीं कर पाएगी, लेकिन चुनाव आयोग अफसरों के ट्रांसफ़र है वो कर सकेगा। इमरजेंसी हालात में चुनाव आयोग की मंजूरी से बड़े फैसले भी किए जा सकते हैं। वैसे वैसे आचार संहिता होती क्या है, देखो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने के लिए चुनाव आयोग के कुछ नियम होते हैं जिसको आचार संहिता कहते हो आप लोग। जो चुनाव के समय राजनीतिक पार्टी है, जितने भी उनके प्रत्याशी होते हैं उनको सबको पालन करना होता है और उनको क्या करना है और क्या नहीं करना यही आचार संहिता में लिखा होता है। भाई ये काम करना है, ये काम नहीं करना, उनके कामकाज, उनके व्यवहार, उनको नज़र बंद रखना आचार संहिता में आता है।
दिक्कत ये होगी कि हिसार हवाई अड्डे का सपना था सरकार का पूरा करने का, लेकिन वो पूरा नहीं हुआ। शायद ये पूरा करते तो इनको कुछ वोट मिलते या वोट लेने की एक कह सकते हो हिस्सा हो सकता था, लेकिन वो पूरा नहीं हुआ। बाकी सड़क और कुछ टर्मिनल वगैरह भी बनाने थे, वो भी अधर में लटक गए। अच्छा, अट्ठावन सालों में हरियाणा के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि चुनाव की घोषणा होने के बाद जो है ना विधानसभा का सेशन बुलाया जाएगा, क्योंकि कुछ काम पेंडिंग प्रोसेस में थे, उनको पूरा करने के लिए कुछ एक्ट हैं लागू होने के लिए, तो उसी के लिए ही ऐसे इलेक्शन की घोषणा होने के बाद कभी भी विधानसभा सेशन नहीं बुलाया गया, लेकिन पहली बार ऐसा होगा जो विधानसभा सेशन बुलाया जाएगा। हरियाणा में दस हज़ार से ज़्यादा मतदाता ऐसे हैं जो सौ साल से ऊपर के हैं। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने हरियाणा की तारीफ भी की है कि खान पान बहुत अच्छा है, कि सौ साल से ऊपर के भी दस हज़ार से ज़्यादा वोटर हैं हरियाणा में। बिजली सुधारों के क्षेत्र में अग्रणी कार्य करने वाले राज्यों में हरियाणा का कौन सा स्थान है? तो हरियाणा राज्य का इसमें है दूसरा स्थान, यानी कि इसमें ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। हरियाणा विद्युत विनियामक आयोग के अध्यक्ष नंदलाल शर्मा ने कहा है कि उड़ीसा के बाद में हरियाणा देश का दूसरा ऐसा है जो बिजली सुधार के क्षेत्र में काम कर रहा है। सोलह अगस्त उन्नीस सौ अठानवे को हरियाणा विद्युत विनियामक आयोग का गठन किया गया था। एक स्वतंत्र नियामक संस्था है और ये हरियाणा के पूरे पावर सेक्टर को विनियमित करता है। ये नंदलाल शर्मा पंचकुला स्थित जो एच आई आर सी के कार्यालय है वहाँ पे स्थापना दिवस कार्यक्रम में जो है ना ये बात कर रहे थे या इनकी घोषणा कर रहे थे। वैसे पहले हरियाणा राज्य में बोर्ड हुआ करते थे जब संयुक्त पंजाब का हिस्सा था, लेकिन अलग होने के बाद अलग अलग कॉरपोरेशन बन गए, वितरण का अलग बन गया, प्रसारण का अलग बन गया, और इनके लिए केंद्र और राज्य दोनों के लिए ही हित के नियम जो है ना बनाए जाते हैं। अब हरियाणा में जैसे एक तो D H B V N है, दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम है, जिसका हेडक्वार्टर हिसार में है और इसका ऑपरेशन सेंटर दिल्ली में है। एक है U H B V N है, उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम है, इसका हेडक्वार्टर पंचकुला में है, इसका ऑपरेशन सेंटर जो है ना वो कहाँ पे, इसका ऑपरेशन सेंटर हरियाणा के रोहतक में पड़ता है। ठीक है, तो इतनी सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को याद रखनी है। और आपके लिए एक सवाल छोड़ के जा रहा हूँ आज मैं, स्वतंत्रता दिवस समारोह पर मुख्यमंत्री श्री द्वारा किस जिले में ध्वजारोहण किया गया है, बताना इसके बारे में विस्तार से। अब हालांकि आचार संहिता लग गई है तो कुछ बहुत ज़्यादा करंट अफेयर भी शायद ना आ पाए, क्योंकि नई घोषणा, नए शिलान्यास, नए उद्घाटन कुछ हो नहीं पाएंगे, लेकिन जितने भी होंगे इंपॉर्टेंट आपके आगे मैं ज़रूर शेयर करता रहूँगा पर डे अपडेट के साथ। राधे राधे, अपना ख्याल रखना।